Hello friends, welcome back to my channel. मेरा नाम सोहेब अंसारी, आप देख रहे हैं CHD wellness. हाजिर हूँ मैं और एक नए वीडियो के साथ में। दोस्तों जो आज की टॉपिक है वो हमारा बहुत ख़ास टॉपिक है और काफ़ी इंपॉर्टेंट है। आ, मैं तो यही रिक्वेस्ट करूँगा फुल वीडियो ज़रूर देखिएगा, आपको काफ़ी कुछ नया सीखने को मिलेगा। काफ़ी अच्छा इन्फॉर्मेशन मैंने दिया, मैं दूंगा इसमें। और बेसिकली जो ये टॉपिक है वो हमारा Gallstones के ऊपर है, Gallbladder Stones के ऊपर। मैं काफ़ी सारे लोगों ने मुझे ये क्वेश्चन किया था कि सर प्लीज़ Gallbladder के बारे में बताइए मुझे। तो मैं इसीलिए इस वीडियो को बना रहा हूँ कि Gallbladder Stone के बारे में फुल फुल information आप लोग को मिले। और बेसिकली Gallbladder Stone क्यों बनता है, रीज़न क्या है। अक्सर लोग पूछते थे, ये कई सारे क्वेश्चन आते थे कि सर Gallbladder Stone बनता क्यों है, अगर Gallbladder को हम पूरा निकाल देंगे तो उससे क्या कॉम्प्लिकेशन हो सकती है, क्या ऑपरेशन करने से कोई दिक्कत हो सकती है क्या। तो Gallbladder को लेकर बहुत सारे क्वेश्चंस थे लोगों का, तो इसीलिए मैं एक वीडियो बना देता हूँ Gallbladder के ऊपर में, ताकि आपको पूरी सारी ही क्वेश्चंस के आंसर मिल जाए। दोस्तों Gallbladder की स्टोन की बात करें अगर हम, तो सबसे पहले हम Gallbladder के बारे में जान लेते हैं Gallbladder क्या होता है। दोस्तों जो Gallbladder एक नाशपाती का साइज़ का होता है। हमारे जो राइट साइड जो अपर एब्डोमेन है, ऊपर साइड में लीवर के जस्ट नीचे में होता है। और इसका जो काम होता है एक तरह से स्टोरेज का, स्टोरेज करने का काम होता है। जो हमारा लीवर है बाइल को बनाता है, उस बाइल को हमारा Gallbladder स्टोर करता है। खाना खाने से पहले हमारा जो ये Gallbladder है वो भरा हुआ रहता है, फुल रहता है। जैसे ही हमने खाना खा लिया वैसे ही जो है कि ये अपना जो स्टोर बाइल है उसको आपका जो है कि कॉमन बाइल डक्ट के थ्रू जो है कि आपकी छोटी आंतों में ये छोड़ देगा, जो कि ये हमारा डाइजेशन में काफ़ी हेल्प करता है। ख़ास करके ये फ़ैट को डाइजेस्ट करने के लिए आ, काम आता है। तो दोस्तों ये था जो है कि Gallbladder के बारे में। अब बात करते हैं कि Gallbladder Stone basically होता क्यों। दोस्तों अब हम बात कर लेते हैं जो Gallbladder का होने का कारण क्या है, कॉज क्या है। Gallbladder Stone होने का मेन जो है कि कारण क्या है। ये स्पष्ट नहीं है कि अभी तक Gallbladder Stone क्यों होता है, क्यों बनता है, लेकिन डॉक्टर का अनुसार Gallstone होने का जो है कि तीन ही कारण है। पहला कारण कोलेस्ट्रॉल, दूसरा बिलिरुबिन, तीसरा आपकी Gallbladder ठीक से खाली नहीं हो पा रहा है, यानी कि वो ठीक से काम नहीं कर पा रहा है, उसका ठीक से उसका फंक्शनिंग नहीं हो पा रही है, तो Gallstone होने के चांसेस ज़्यादा रहेगा। वैसे तो कोलेस्ट्रॉल बाइल के अंदर में इतना केमिकल होता है कि कोलेस्ट्रॉल को डिज़ोल्व कर दे, लेकिन कई बार क्या होता है कि आपका लीवर जो है कि ज़्यादा कोलेस्ट्रॉल जब बनना बनना चालू हो जाता है तो लीवर ज़्यादा कोलेस्ट्रॉल बनना बनाना चालू कर देता है तो वो डिज़ोल्व नहीं हो पाता है और वो क्रिस्टल फॉर्म में गाल ब्लाडर के अंदर में इकट्ठा होना चालू होता है और जिसकी वजह से वो स्टोन में कन्वर्ट हो जाता है। जो दूसरा है दोस्तों वो है बिलीरुबिन। बिलीरुबिन एक केमिकल है जो कि हमारा रेड ब्लड सेल्स जब ब्रेक होता है तो बिलीरुबिन बढ़ जाता है। बिलीरुबिन बढ़ने का वैसे तो बहुत सारा कारण हो सकते हैं, लीवर सोराइसिस हो सकता है, आपका ब्लड इन ब्लड में कोई इन्फेक्शन हो सकता है, या फिर जो है कि आपका बाइलरी ट्रैक इन्फेक्शन की वजह से भी जो है कि बिलीरुबिन ज़्यादा बन सकता है, या फिर जो है कि किसी तरह की ब्लड डिजीज़, यानी कि किसी तरह की ब्लड डिजीज़ अगर है तो उसकी वजह से भी बिलीरुबिन बढ़ सकता है। तो बिलीरुबिन अगर ज़्यादा रहेगा तो उसकी वजह से भी गाल स्टोन हो सकता है। जो तीसरा है वो हमारा है गाल ब्लैडर का ठीक से काम नहीं करना। जैसे कि मैंने आपको बताया था कि गाल ब्लैडर काम है स्टोरेज का, और जो बाइल बनाता है लीवर, वो लीवर जो है कि उसको ट्रांसफ़र करता है गाल ब्लैडर के अंदर में, और गाल ब्लैडर एक स्टोरेज है, स्टोर रिजर्वर बैग है। जब वो खाना खाते हैं हम लोग तो वैसे ही उसको खाली करना पड़ता है, लेकिन अगर वो पूरी तरह से खाली ना हो, जैसे कि आधा खाली हो आधा उसमें रह जाए, यानी पूरी तरह से खाली नहीं होगा तो उसके अंदर में ऑलरेडी जो है कि उसमें जमना चालू हो जाएगा। अब जब वो पूरी तरह खाली नहीं होगा तो वहाँ पे जो कि डिपोजिश डिपोजिशन चालू होगा और वो डिपोजिशन की वजह से वो स्टोन में कन्वर्ट हो जाएगा। यानी कि जब गाल ब्लैडर आपका ठीक से काम नहीं करता है तब भी जो है कि आपको स्टोन बन जाता है। अब हम बात करते हैं सिम्टम्स के ऊपर में कि Gallbladder Stones अगर किसी को है तो उसको सिम्टम्स क्या क्या होगा, कैसे पता करेंगे कि हाँ उसको जो पेट में दर्द हो रहा है वो Gallbladder Stones का ही है। दोस्तों देखिए, मोस्ट ऑफ जो कोई सिम्टम्स गाल ब्लैडर का स्टोन देता नहीं है। कई बार मोस्टली पेशेंट जाता है अल्ट्रासाउंड करवाने के लिए, अल्ट्रासाउंड करवा करवाता है और उसे डॉक्टर कहता है कि आपको Gallbladder Stones है, लेकिन वो शौक रहता है भैया मुझे तो यहाँ दर्द होता ही नहीं है, यहाँ पे कुछ है ही नहीं मुझे, तो फिर जो है कि कैसे हो गया। तो मोस्ट ऑफ पेशेंटों को कोई सिम्टम्स नहीं आता है जब तक कि कोई ऑब्स्ट्रक्शन चालू ना हो, यानी कोई रुकावट चालू ना हो, यानी कॉमन बाइल कॉमन बाइल डक्ट में अगर अगर आपका स्टोन आकर के फंस गया आपका, या कोई ना कोई रुकावट कर रहा है, या कुछ ना कुछ कॉम्प्लिकेशन जब तक स्टार्ट नहीं हुई है तब तक वो आपका सिम्टम्स नहीं आएगा। तो अगर सिम्टम्स की बात करें तो क्या-क्या सिम्टम्स आ सकता है, जैसे कि आपका तेज़ दर्द होगा, वो भी राइट साइड में, राइट साइड में, राइट साइड में अपर एब्डोमेन में बहुत तेज़ दर्द होगा। वो दर्द आपका बिल्कुल बीचों बीच भी, पेट का बिल्कुल बीच अपर साइड में भी हो सकता है, वो आपका राइट शोल्डर तक भी जा सकता है पेन, और साथ में जो है कि पेन के साथ में आपको वॉमिटिंग होगा और उल्टी सा मन कर सकता है आपको। और जो है कि और जो है कि ये दर्द जो है कि कुछ घंटों से, कुछ मिनट से कुछ घंटा तक जो है कि दर्द कंटिन्यू बना हुआ रह सकता है। अगर आपको गाल स्टोन बहुत पुराना है तो हो सकता है आपको जॉन्डिस हो जाए, हो सकता है आपको जो है कि रुकावट की वजह से फीवर आ जाए, ठंड लगना, ठंड लगने लग जाए, तो ये सारे सिम्टम्स हो सकता है अगर गाल स्टोन है तो। मोस्ट ऑफ दर्द कहाँ होगा? अपर एब्डोमेन में, राइट साइड में, और पेट के बीचों बीच में हो सकता है, और वो पेन रोटेट करके आपका जो है कि राइट शोल्डर के पीछे बैक साइड में भी जा सकता है। तो ये सारे थे सिम्टम्स इसके गाल स्टोन के। अब अगर हम बात करें कि इसका डायग्नोज, डॉक्टर डायग्नोज कैसे करेगा कि आपको गाल स्टोन है या नहीं है। दोस्तों, जो गाल स्टोन डायग्नोज करने का सिंग एंड सिम्टम्स, यानी जो पेशेंट को डॉक्टर फिजिकली भी चेक करेगा और डॉक्टर को अगर ज़रूरत पड़ेगा तो कुछ जांच भी आपका करा सकता है। जो पहला जांच है वो अल्ट्रासाउंड है। पूरा पेट का अल्ट्रासाउंड डॉक्टर आपका करेगा तो अल्ट्रासाउंड में आपको जो है कि आ जाएगा कि आपको गाल स्टोन है या नहीं है, है तो कितना साइज का है, कितना बड़ा है। अगर डॉक्टर को ज़रूरत पड़ी, अगर लगा अगर ऐसा कि आगे और भी कुछ जांच करनी चाहिए, अल्ट्रासाउंड में कुछ कन्फ्यूज़न रहा, तो हो सकता है कि आपको डॉक्टर साहब सीटी स्कैन करवाए, हो सकता है कि आपका एमआरआई करवाए। कई बार डॉक्टर साहब जो है कि आपको एमआरसीपी के बारे में कह सकता है कि एमआरसीपी करवाना पड़ेगा। कई बार डॉक्टर आपको जो है कि ईआरसीपी के बारे में कह सकता है कि आपको E R C P, E R C P का ज़रूरत है तो ईआरसीपी करवाना पड़ सकता है। ई यू एस के लिए डॉक्टर साहब आपको कह सकता है कि ई यू एस कराना पड़ सकता है। और कुछ ब्लड टेस्ट भी आपको डॉक्टर साहब एडवाइस कर सकते हैं कि ब्लड टेस्ट करवाना ज़रूरी है, जैसे कि जॉन्डिस के लिए, जैसे कि ब्लड में कोई इन्फेक्शन तो नहीं है उसके लिए, या फिर पेनक्रियाटाइटिस तो नहीं हो गया है उसके लिए। तो ये सारे जांच डॉक्टर साहब आपको कह सकते हैं कराने के लिए। वैसे मोस्ट ऑफ अल्ट्रासाउंड से ही काम चल जाता है, अल्ट्रासाउंड में ही जो है कि क्लियर हो जाता है कि जो है कि आपका गाल स्टोन है या नहीं है या साइज़ क्या है। बाकी ये टेस्ट का नाम इसलिए बता दिया आपको मैं कि ये टेस्ट के लिए डॉक्टर साहब आपको कह सकते हैं। तो ये था आपका जो है कि डायग्नोस का तरीका। और अब हम बात करते हैं इसका ट्रीटमेंट के ऊपर में कि इसका ट्रीटमेंट कैसे किया जाएगा। दोस्तों, अगर ट्रीटमेंट की अगर बात करें तो ट्रीटमेंट में एक ही बात है कि नो सिम्टम नो ट्रीटमेंट, यानी अगर कोई सिम्टम नहीं है तो कोई ट्रीटमेंट की ज़रूरत नहीं है। अगर कोई सिम्टम आ रहा है पेशेंट को, कोई रुकावट आ रही है, ऑब्स्ट्रक्शन है, तो फिर तो जो है कि आपका डॉक्टर से मिलिए, डॉक्टर को डिसाइड करने दीजिए कि आपको ऑपरेशन करना है या नहीं करना है, तुरंत करना है या रुक के करना है, या फिर जो है कि मेडिसिन की तरफ आपको कहे कि मेडिसिन कुछ दिन लेके देखिए कितना कॉम्प्लिकेशन है, आपको गाल स्टोन के साथ में जॉन्डिस तो नहीं हो गई है, या फिर कोई और परेशानी, कोई और कॉम्प्लिकेशन तो नहीं हो गया है, लीवर इन्फ्लेम तो नहीं है आपका। तो ये डिसाइड डॉक्टर को करने दीजिए कि आपको ऑपरेशन की ज़रूरत अभी है या नहीं है।
लेकिन अगर कोई सिम्टम नहीं आ रहा है तो ऑपरेशन की कोई ज़रूरत नहीं है, ये डॉक्टर साहब आपको कह देंगे। और कुछ लोग का कहना कि मुझे जो है कि ऑपरेशन कराना ही नहीं है, क्योंकि ऑपरेशन कराने से बहुत सारी प्रॉब्लम आ सकती है, बहुत सारी जो है कि दिमाग में चलता है। तो इसके लिए भी मैं बता दूंगा कि ऑपरेशन अगर करा लेते हैं तो Gallbladder रिमूव करने से कोई बहुत ज़्यादा परेशानी आती नहीं है, बहुत दिक्कत होती नहीं है। थोड़ी बहुत छोटी मोटी दिक्कत आ सकती है, वो मैं बता दूंगा, मैं नेक्स्ट वीडियो में बता दूंगा आपको मैं आगे कि अगर Gallstone रिमूव करेंगे तो क्या-क्या परेशानी आ सकती है। दोस्तों अब जो मेडिसिन की बात करें अगर कि मेडिसिन से ट्रीटमेंट की, तो मेडिसिन क्या होता है दोस्तों कि एक तो लंबा खाना पड़ता है, महीना से कई साल तक लगातार खाना पड़ता है मेडिसिन को। और मेडिसिन से अगर मेडिसिन को आपने खाना छोड़ दिया तो फिर साइज में जो है कि इंक्रीज, साइज जो है फिर से बढ़ना चालू हो जाता है। तो इसीलिए मेडिसिन जो है कि अगर लंबा टाइम खाना पड़ेगा। और कई बार क्या होता है कि मेडिसिन आप जो है कि ले तो रहे हो लेकिन वो मेडिसिन काम ही नहीं कर रहा, साइज उतना ही उतना है। अगर मेडिसिन खा रहे हो तो मैं एक ही बात कहूँगा कि आप बीच बीच में अपना अल्ट्रासाउंड करा के देखते रहो कि उसका साइज रिड्यूस हो रहा है अभी या नहीं हो रहा है। ऐसा ना हो कि आप मेडिसिन खाते रहो और उस पथरी पे उसका कोई फ़र्क ही ना पड़े, कोई इफ़ेक्ट ही ना हो, वो साइज़ जितना है उतना ही है, खामखा में आप दवाई खाते रहो। तो दोस्तों ये था छोटा सा मेरा वीडियो Gallbladder Stone के ऊपर में। कैसा लगा प्लीज़ मुझे बताइएगा। अपना बहुत ख्याल रखिएगा। Thank you so much for watching my video. Bye bye.